सुपर्णास्तृप्यन्ताम्। ॐ भूतानि तृप्यन्ताम्। ॐ पशवस्तृप्यन्ताम्। ॐ वनस्पतयस्तृप्यन्ताम्। ॐ ओषधयस्तृप्यन्ताम्। ॐ भूतग्रामश्चतुर्विधस्तृप्यताम्।
और पुत्र और शिष्य सन्यासी का जैसे श्राद्ध करते हैं तो वो श्राद्ध केवल द्वादशी को यानी बारस के दिन होता है। जैसे आप अपने pitruo की तिथि को श्राद्ध करते हैं, कुछ लोग उसमें शास्त्र प्रमाण नहीं देखते और अपने मत से या घर में जो दोषी पुराण चलता है तो बूढ़ों से पूछ लेते हैं और उनके हिसाब से चलते हैं। तो शास्त्र क्या कहता है वो भी आप देख लीजिए। इसलिए प्रतिपदा यानी एकम से श्राद्ध का प्रारंभ होता है और अमावस्या को श्राद्ध की पूर्णा होती है। पूर्णिमा को श्राद्ध पक्ष माना नहीं गया है। इसलिए जिन pitruo का mrityu हो गया और पूर्णिमा को mrityu हुई है तो उनका श्राद्ध अमावस्या के दिन करना है। आप पूर्णिमा का श्राद्ध नहीं कर सकते, आपको करना है अमावस्या के दिन। लोग लोग आजकल लोग कर रहे हैं और सोलह श्राद्ध दिमाग में बैठ गए। वो सोलह श्राद्ध इसलिए नहीं है, वो तो एक जीव के पीछे जो पिंड दिए जाते हैं वो श्राद्ध सोलह होते हैं। यानी बारहवीं तक के तीन श्राद्ध होते हैं, फिर दस माह तक के ग्यारह माह तक के ग्यारह श्राद्ध होते हैं और फिर वार्षिकी श्राद्ध होता है और एक त्रिपक्षी श्राद्ध होता है। इन सबको मिलाकर सोलह श्राद्ध एक जीव के पीछे करने चाहिए। लेकिन लोग ऐसा मानते हैं सोलह श्राद्ध है तो पूर्णिमा का श्राद्ध है। पूर्णिमा का श्राद्ध नहीं है। पूर्णिमा का जिनका शरीर छूटा है उनका श्राद्ध आपको अमावस्या को करना है। अब कोई एक्सीडेंट में मर गया है, किसी की शस्त्र से हत्या हो गई है, कोई सांप के दंश से mrityu हो गई है, तो ऐसे लोगों का श्राद्ध आपको चतुर्दशी के दिन करना है, तो वो श्राद्ध चौदश के दिन होगा। तो एक तो इन लोगों का श्राद्ध वहां करना है। वैसे ही अगर सन्यासी कोई है और उसका श्राद्ध करना है तो बारस के दिन करना है, द्वादशी को उसका श्राद्ध होगा, तो उसकी भी तिथियां निर्धारित की गई है। वैसे ही अविधवा स्त्री स्त्री है, कोई महिला है, पति जीवित है और उसकी mrityu हो गई तो उसका श्राद्ध नवमी को होता है, नवमी के दिन ही उसका श्राद्ध करना है। आजकल लोग गुजराती में तो दोषी नम कहते हैं, अर्थात सभी जो वृद्ध हो गई और मर गई महिलाएं उन सबका नवमी, ऐसा नहीं है। अगर वो विधवा है और उसकी mrityu होती है तो उनको उनकी तिथि पर ही श्राद्ध करना है। लेकिन अविधवा है, सौभाग्यशालिनी स्त्री है और सौभाग्यवती स्त्री की mrityu होती है तो उनका श्राद्ध नवमी के दिन होता है और वो pitruo के साथ मिल जाती है, अर्थात पति लोक को जाती है। अब कुछ लोग कहते हैं, आर्य समाजियों ने ये बात चलाई भी है और कुछ उटपुटांग बातें करने वाले भी लोग उसमें मिल जाते हैं। उन्होंने कहा ब्राह्मण को भोजन करवाए तो pitruo को कैसे मिल जाता है? क्या ब्राह्मणों को भोजन करना ये कोई टपाल का बॉक्स है कि उनको डाल दिया, अंदर पत्र डाल दिया और वहां पर पोस्ट बॉक्स की तरह मिल गया?
देखिए, ब्राह्मण जो भोजन करता है उसका जो अग्नि है वो सामान्य जनों के जठराग्नि से अलग है, भिन्न है। यहाँ जठराग्नि का भेद है और जठराग्नि का भेद होने के कारण ब्राह्मण को करवाया हुआ भोजन pitruo को प्राप्त होता है। तो क्या आप जो खिलाते हैं वही pitruo को मिलता है? दूसरी शंका यह है, ऐसा नहीं। जैसे आपका कोई संबंधी अमेरिका में रहता है, वहां कमाता है और उसको आपको यहाँ पैसे भेजना है तो वहां भारतीय रुपया तो है नहीं, या फिर आप यहाँ से अमेरिका घूमने के लिए जाते हैं और यहाँ से अमेरिका जाएंगे तो ये भारतीय रुपया है वो अमेरिका में नहीं चलेगा। पाकिस्तान में पाकिस्तानी रुपया चलता है, नेपाल में नेपाल का रुपया चलता है, चाइना में उसका करेंसी चलती है, इंग्लैंड में उसकी करेंसी, तो सब जगह की करेंसी अलग है। तो आप क्या करेंगे, यहां से आप बैंक में जाएंगे, रुपए जमा करेंगे और अमेरिका में जाएंगे तो आपको डॉलर मिल जाएंगे। तो जैसे यहां डाले हुए पैसे वहां डॉलर के रूप में आपको मिलते हैं, उसी प्रकार आपके Pitru जिस योनि में हो उस योनि में उनके प्रिय पदार्थ उनको मिल जाते हैं। कैसे? अगर आपके Pitru देव बन गए हैं तो उनको अमृत के रूप में मिलते हैं। अगर आपके Pitru मनुष्य हुए हैं तो उनको तृप्ति मिलती है। अगर आपके Pitru कोई घोड़ा हुआ, गधा हुआ, चींटी हुआ तो तो उनको तृण के रूप में मिलता है। कोई मांसाहारी प्राणी हुआ, शेर हुआ, बाघ हुआ तो तो उसको मांस के रूप में मिल जाता है। आपका कोई Pitru अगर जल की मछली हुई तो जल के रूप में मिल, मतलब वो जिस योनि में हो उस योनि में कन्वर्ट होकर, वो रूपांतरित होकर उसके जो प्रिय पदार्थ है वो मिल जाते हैं।